वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते स्वागते जी तुहड़ा साड़े यूट्यूब चैनल बानी टीवी देविच ते आज दी जड़ी साड़ी वीडियो है ओ ए गुरु नानक देव सहब जी दे पारे गुरु नानक देव सहब सचे पाथशा जी जी जड़े सिख तरमदे फाउंडर होएने सिख तरमदे बानी होएने उना दी बहुत सारे लग-लग तरमादे विद्वाना ने आपो अपने शब्दान दे विच सिफ्ट कीती है जिवे के महा कवी डक्टर अकबाल ने अपने उर्दू दे शेरां विच गुरु नानक देव सहब जीदा गुनगान कीता है एक शेर विच डक्टर अकबाल बड़े सोने बोल कहीं देने फिर उठी आखिर सदा तोहीद की पंजाब से हिंद को एक मरदे कामिल ने जगाया खवाब से एक होर शेर विच डक्टर मुहमद अकबाल जी कहीं देहन के हजारों साल नर्गिस अपनी बेनूरी पे रोती है बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दिदावर पैदा गुरु नानक देव सहीब जी दा जिस इलाके विच जिस नगर विच आप जी दा परकाश होया उसनों राय पोए दी तलवन्ली दे नामनाल जानेया जाना है जिन्हों आज जसी श्री ननकाना सहीब दे नामनाल जान देहां ते इस इलाके दा जिडा मुखी सी जा जो वजीर सी मालक सी हो दा नाम सी राय पोलार गुरु नानक देव जी दे परकाश तो पहला राय पोलार ने एक सुपना विखिया जिन्हों ननकान दा करता बड़े सुंदर शबदां दे विच ब्यान करता है उच्ची माड़ी अपनी सुता राय बुलार अल्ला अकबर आख के बरडाया त्रैवार बेगम चूट जगाया पुछ्या नाड पियार की तकदा है खाब विच बोल्या ते विचकार अश्माना तो टुटके तारा एक बलकार तलवंडी ते डिगिया चमक अजाय बमार वग्या विच बार दे नूरा दा दर्या रुड़े आ जामा उस विच कंडा हाथ ना आवे ननकाइन दे करते ने राए बुलार ने जो सुपना वेखिया गुरु नानक सहीब जी दे परकाश तो पहला उदा जिकर कीता है वैसे राए बुलार गुरु नानक देव सहीब जी दे विच बहुत ज़्यादा शर्दा रखदा सी उननों अपना गुरु पीर मुर्शिद कहके ही बलौंदा हुंदा सी गुरु नानक देव सहीब जी दे परकाश पारे गुरुबानी विच वी जिकर आया है और गुरु नानक देव सहीब जी दे परकाश नों हनेरे विच चराग बलंदे वांग किया किया है बलेो चराग अंधियार में सब कल उधरीक नाम तर्म पाईगुरु दास जी ने इसे परकाश नों सूर्ज करके बयान कीता है साथ गुरु नानक परगटेया मिटी तोंद जाक चानन होआ पाई गुर्दास के इंदे ने जिमें सूर चड़ दै ते तोंद मिट जान दीया इस तरह गुरु नानक देव सहब जी ता इस तरती दे उते परकाश होया जिनना दे परकाश नाल जड़ी पखंड दी तुंद आले दुआले फैली होई सी और मिट गई जेसी गुरु नानक देव सहब जी दे माता पिता दी गल कर देयां ते गुरु नानक देव सहब जी दे पिता जी सन मैता कल्यान दास जी जिनना ता जदी पिंड सी डेरा जामा राय तैसील तरन तरन जिला अमर्द सर मेता कलियान दास जी दे पिता जी पाव के गुरू नानक देव सहव जी दे दादा जी शिवराम जी इस से पिंड दे डेरा जामा राय दे ही रैन वाले सन पर कलियान दास जी माल मैक में वज्जों पतवारी लगके राय पोएदी तलवंडी जिन्वसी ननकाना सहभ के नया जिला शेख पूरा इत्थे आके रैन लगपे ते राय बुलार जी दे कौल नुक्री करन लगे कियोंके पुराने रवाज अनुसार जदों किसे लड़की दे कर पहले बच्चे दा जन्म होना हुनदा सी ते उ अपने पेकेया दे कर रविच चली जन्दी सी तो इस तरह माता त्रिपता जी दी कुखों बेबे नान की जी दे जनम तो पहला ओ अपने पेकियां दे पिंड पिंड चाहल लहौर विच चले गए ते उते सन 1424 ईसवी नो बेबे नान की जी दा जनम होया ते नान की आंदे कर विच जनम होन करके इस बची दा नाम नान की रखिया गया बेबे नान की दा सिक तरम विच बड़ा वड़ा ते उच्चा स्थान है क्योंके सब तो पहला जे किसे ने जाने है के गुरू नान की जी कोई आम इनसान नहीं परमात्मान दा रूप ने ते बहुत गैरे संदेश इस दुनिया वास्ते लेके आये ने इस गल नू सब तो पहला बेबे नान की जी नहीं पशाने है सो बेबे नान की जी दे जनम तो पांच साल बाद विच सन चौदा सो उनतर दे विच राहे पोएदी तलवंडी विखे जिला शेखुपुरा मैता कल्यांदास जी ते कारविच ते माता त्रिप्ता जी दी कुखो गुरू नानक देव सहब जी दा परकाश होया सब तो पहले दर्शन करंदा जो किसे नु सबाग परापत होया ते ओसी दाई दालता सब तो पहले दर्शन इस औरत दाई दालता ने गुरू नानक देव सहब जी दे कीते विखो दाई दालता दा नाम ते ओदे कारदया ने पहले दालता रख्या सी और उमर काफी वडेरी होगी सी पर अज गुरु नानक देव सहब जी दे पहले दर्शन करके सच मुच दाई दौलता वाली बन गई सची दौलत प्रापत हो गई ते दर्शन करके दर्शन देखत ही सुद की ना सुद रही बुद की ना बुद रही मत मैं ना मत है जो में पाई गुर्दास कहीं देने के बड़ी उच्छी वस्था नू प्रापत हो गई हर तरह दा लाल्च, शिकवा, चिंता, शिकायता मिट कहिया गुरु नानक देव सहब जी दे सब तो पहले दर्शन करन दा सुपाग ते मान दाई दाउलता नू प्रापत होया गुरु नानक देव सहब जी दा सब तो पहला सिख बन दा मान बेबे नान की नू प्रापत होया ते गुरु नानक देव सहब जी दे पूरे जीवन वेच सब तो जादा उनना दे नाल रेन दा जिडा सनमान है उपाई मरदाना जी नो प्रापत होया पाई मरदाना जी दा जन्म मी राय पो एदी तलवन्डी वे चीह होया सी ते ओ गुरू नानक देव सहब जी दे नालो उमर विच दास साल बडे सन रबाब वजाँ दे हुंदे सन और एक दिन गुर्णानक देव सहिब जी जो दो खेताँ जी विचर रहे संते कन्नाच रबाब दी वाज पई ते नेड़े जाके पुछी आसी के बड़ी सोनी रबाब हो जाओना है तेरा नाम की है ते क्या आसी पाई मरदाना जी ने मेरा नाम दाना है मराशियां देकार विच मेरा जनम होया लोकां दी सिफ्ट करके असी रोजी रोटी कमाउने या ते गुजारा कर देया ते गुर्णानक सहिब ने क्यासी मरदाने या जे आज तों राग विच शब्द पाके गाएंगा ते दाने तों मरदाना बन जाएंगा बड़ा बड़ा मान गुर्णानक सहिब जी ने पाई मरदाना जी नू देता तो एवी उन्ना कोड इस गल्दा मान है के सब तों जादा जे कोई गुर्णानक देव सहिब जी दे जीवन विच उन्ना दे नाल रहा ते उ पाई मरदाना जी गुरुनानक देव सहीब जी ने सब तो पहला जे किसेनो परचारक नियुकत कीता परचार करन्दे वास देते उपाई मन सुख्ची सन गुरुनानक देव सहीब जी ने अपने जीवन काल देवेच चार उदासिया कीती है पहली उदासी उना दी सन 1497 तो 1509 तक संपूरन होई पहली उदासी पूर्ब दे इलाके वाल सी ये दे विच गुर्णानक देव सहब जी सुल्तान पुर तो चुरू होके एमनाबाद, लहोर, मुल्तान आदा दौरा कर दे होए कई अलाकेयां दे विच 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 दे कुर्शेतर, करनाल, मत्रा, विंद्रावन, अजोदेया इन अलाकेयां दे विच लोकानो परमात्मा दे चर्णा नल जोड़ दे रहे और पखांड विच उंबार कटते रहे पहली उदासी समय गुरू नानक देव सहब जी बारहन साला तो बाद वापस अपने कारवल मुड़े दुजी उदासी गुरू नानक देव सहब जी दा जिड़ा समय वो 1510 तो लेके 1514 तक लगबग 5 वर्यां दा समय बन दे जिन्हों सी दखन दी उदासी दे नाम नाल जान देयां इस उदासी विच गुर्णानक देव सहब सुल्तान पुरों सिद्धे सरसा बीकानेर जैपुर जोदपुर जैसलमेर अजमेर पुशकर चाला पाटन आबू नाथ तुआर उजैन खोर बहुत दूर तक दे लाकेयां जिन्हाच पांडी चिरी मदरास नागा पटम इन्हा इलाकेयां दे विच विच रे तीजी उदासी गुर्णानक देव जी ने सन 1515 इसवी तो 1518 इसवी तक लगबग चार साल विच पूरी किती एउदासी उत्रा खंड दी सी इस उदासी विच गुर्णानक देव सही जी कश्मीर गुर्दास पूर दसूहा कोटला तिरलोक नाथ पालम पूर कांगडा जवाला मुखी मंडी सुकेत रवाल सर चंबा कुलू कहलूर किरत पूर पंज़ोर तारा तीरत क्रोल शिमला मंसूरी चकरोदा आदक जो बदरी इस उदासी देव सही जी ने जड़ी चवथी ते आखरी उदासी की ती जो पच्छम दी उदासी दे नाम नाड मशुहूर है जो खास करके मुसलमानी नगरा ते इलाकिया नाल सबंदत है उदासी सान पंदरां सो उन्नी विच शुरू हो के पंदरां सो चोवी इस वी दे तक लगबग छे साल नाम विच खत्म होई एस उदासी वेच गुर्णानक सहब उच्छे हडपा, कटास, तीरत, देह गुजरात, देहराजात, थाई हुंदे होए बलोचिस्तान, देरस्ते, एरान, तुरकिस्तान, रूसला, आजरबाईजान, उजबेकिस्तान तक आशकंद, काशकंद, समरकंद, हिरात, गजनी, कंदार, काबल, जलालाबाद, पिशावर, आदि, थाई हुंदे होए वापस करतारपुर आए, एसे उदासी वेची गुर्णानक देव सहब जी ने मक्के मदीने वेच भी आपने चरन पाए, सो, गुरु नानक देव सहब जी दे जीवन बारे सी ए मुडली जानकारी जो तुसी इस वीडियो देवेच सुने हैं, जे वीडियो वदिया लगी ताप पलीज लाइक शेर जरूर कर देओ, साड़े चैनल नो सबस्क्राइब कर लगो, ताँके इस तरह दियां होर वीडिय जोस्त वाड़े तक सबतों पहिना पहुं सकन वाहिगरु जी का खालसा वाहिगरु जी की फते हैं